प्रश्टाचार जो पांच साल में नहीं हुआ दूसरा बड़ा मुद्दा टेरिजम घर में घुसके मार के चला जाता था वो आज कंट्रोल हुआ है लेकिन ब्रश्टाचार हुआ नहीं आप कहे रहे हो तो राहूल जी तो कहे रहे है राफेल गोटाला हुआ है हुआ हुआ जी के पास कोई मुद्दा नहीं तो वही बोलेंगे उनके इसके अलावे और कुछ है मुद्दा उनके पास सिर्फ एक राफेल छोड़के कोई और बड़ उनके मुझे से निकलता है कभी ने सिर्फ राफयल, राफयल, राफयल आइस राफयल पर सुप्रीम कोड तक ये उनको डंडा कर दिया सुप्रीम कोड ने तो कहा है कि हम पुनर विचार एच्छिका एकसेप्ट किये उन्होंने हाँ तो उससे क्या होगा आर्पे सिंग मंडी भोपाल सियां तो यहां के बारे में जरा बताई यह बड़ा दिल्चस मुकाबला एक तरफ तो प्रग्या जी है और दूसरी तरफ दिग्वीजए और हिंदु आतंकवाद का मुद्दा यहां चल रहा है इसमें कोई डाउट नहीं है लेकिन अन्ततह जीत व्रूंत तरफ यहां से आगर आपको ख़ड़ा कर दिया जाता तो भी आप जीए जाते है प्रग्या तो दूर है जोकि लोग मूतीजी को देखने दो कि दूसरी यह दिखवी जैसिन जिन्होंने हम आज आज ने 92 का इतिहास आपको बताते हैं 92 में मंडी दीप और घोपाल का हालत इतना बदतर था ना बिजली ना रोड ना पाने बिजली का हालत तो पूछे नहीं लाल टेन घर में अभी भी रखा है पूरा ना पयान बे में त स्यूराज जी को हटा है क्यों आपने वो तो कुछ SCST का चकर चल गया उन्होंने SCST उनको ले डुबा हारे क्या भी बोर्ट परिशंट उनका देखे कि खावरी से ज्यादा है लेकिन SCST के चकर में कहीं 100 कहीं 200 कहीं 300 कहीं 400 से और एक बार हटना भी जरूरी था उनको भी समझ सेना को दिया तो कहीं ने कहीं मोधी जी की वह भी उपलबधी इसमें है लेकिन ओवरों सेना मोधी जी की मानते सार आपका शुब नाम विपुल सर्मा यहीं से हैं क्या आप देख पा रहे है बड़ी सबसे पहले आप से बोलेंगे आपने हिंदू आतंकवाद बोला लेकिन मुस्लिम आतंकवाद नहीं बोला ने यह मुद्धा यहां चल रहा है यह बताते हैं जिसको पूरी दुनिया ने आतंकवादी घुंशित की दिया है उसका हमारा कंडिडेट साहब बोलता है बस मैटनल खत्म लाट सॉल